महाभारत काल के पाँच स्राप जिने आज भी भुगत रहे हैं लोग। मित्रों यह तो आपने महाभारत से जुड़ी कई कताएं सुनी होंगे। परंतु महाभारत से जुड़ी कई ऐसी कताएं हैं जिससे आज भी हिंदु जन्मानस अंजान है। इस वीडियो में हम आपको महाभारत काल में दिये गए कुछ ऐसे स्राप के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में ये माना जाता है कि उन स्रापों को आज भी जन्मानस भुगत रहे हैं। पहला श्राप स्रिक्रिष्ण का अस्वथामा को श्राप माभारत युद के अंतिम दिन जब अस्वथामा ने धोके से पांडव पुत्रों का वद कर दिया और इस बात का पता जब पांडव को चला तब पांडव भगवान स्रिक्रिष्ण के साथ अस्वथामा का पीछा कर पांडवों को अपने सामने देख अस्वथामा ने अर्जुन पर ब्रहमास्त्र से वार किया। यह देख स्रीकिस्न ने अर्जुन को ब्रहमास्त्र चलाने को कहा, जिसके बाद अर्जुन ने भी अस्वथामा पर ब्रहमास्त्र छोड़ दिया। परंतु महरसी बेदव्यास ने बीच में ही दोनों अस्त्रों को टकराने से रोक लिया और अस्वत्थामा एउम अर्जुन से कहा कि क्या तुम लोग ये नहीं जानते कि ब्रहमास्त्र के आपस में टकराने से समस्त्र स्रिष्ठी का नास हो जाएगा इसलिए तुम दोनों अपने अपने ब्रहमास्त्र वापस ले लो तब अर्जुन ने अपना ब्रहमास्त्र वापस ले लिया लेकिन अस्वत्थामा ने महरसी से कहा कि महरसी मेरे पिताजी ने इसे वापस लेने की विद्या नहीं सिखाई इसलिए मैं इसे वापस नहीं ले सकता और इसके बाद उसने ब्रहमास्र की दिसा बदल कर अभिमन्यू के पत्नी उत्तरा के गर्व की ओर कर दी या देख भगवान स्री कृष्ण ने अस्वथामा को श्राब दिया कि तुम तीन हजार वर्ष तक इस प्रित्वी पर भटकते रहोगे और किसी भी जगा किसी भी पुरुष के शाथ तुम्हारे बाचित नहीं हो सकेगी तुम्हारे सरीर से पीब और लहू की गंद निकलेग इसलिए तुम मनुस्य को बीच नहीं रह सकोगे दुर्गम वन में ही पड़े रहोगे और इसी कारण आज भी ये माना जाता है कि अस्वथामा अभी भी जिवित है दूसरा स्राप मानडवे रिशी का यमराज को श्राप माभारत में मानडवे रिशी का वर्ना नाता है एक बार राजा ने भोल बस न्याय में चुक कर दी और अपने सैनिकों को रिशी मानडवे को सुली में चढ़ाने का आदेश दे दिया परन्तु जब बहुत लंबे समय तक भी सुली में लटकने पर रिशी के प्रान नहीं गए तो राजा को अपनी भूल का एहसास हुआ तथा उन्होंने रिशी मांडवी को सुली से उतरवाया तथा अपने गलती के लिए छमा मांगी इसके बाद रिशी मांडवीर यमराज से मिलने गए तथा उसे पूछा किस कारण मुझे जूठे आरोप में सजा मिली तब यमराज रिशी से बोले जब आप बारह वर्स के थे तो आपने एक छोटे से कीड़े के पूँच में सीख चुबाई थी जिस कारण आपको यह सजा भुगतनी पड़ी यह सुन रिशी को क्रोध आ गया और उन्होंने यमराज से कहा कि किसी को भी बारह वर्स के उम्र में इस बात का ग्यान नहीं रहता कि धर्म और अधर्म क्या है क्योंकि तुमने एक छोटे अपराद के लिए मुझे बहुत बड़ा दंड दिया है अता मैं तुमें स्राप देता हूँ कि तुम सुद्रियोनी में दासी के पुत्र के रुप में जन्म लोगे मांडवे रिशी के इस राप के कारण यम्राज को विदूर के रुप में जन्म लेना पड़ा तीसरा स्राप अपसरा उर्वसी का अरजुन को स्राप ये कता उस समय की है जब 13 साल के वनवास के दोरान एक बार अरजुन दिव्य सास्त्र के खोज में स्वर्ग लोग गया वहाँ उर्वसी नाम की एक अपसरा उनके रूप एउम सौंदौरियो को देखकर उन पर मोहित हो गई फिर एक दिन उर्वसी ने अरजुन को विवाह करने के लिए कहा तब अरजुन ने उनसे कहा कि मैं आपको माता के समान मानता हूँ इसलिए मैं आपसे विवाह नहीं कर सकता इस बात पर उर्वसी क्रोधीत हो गई तथा उसने अर्जुन से कहा कि तुम एक नपुन्सक की तरह बात कर रहे हो इसलिए मैं तुम्हें श्राप देती हूँ कि तुम आजीवन नपुन्सक हो जाओगे तथा इस्त्रियों के बीच तुम्हें नर्तक बनकर रहना पड़ेगा यह बात सुनकर अर्जुन विचलित हो गए और फिर वो देवराज इंद्र के पास गए उन्हें सारी बात बताई उसके बाद देवराज इंद्र के कहने पर उर्वसी ने अपने श्राप की अवधी एक साल के लिए सिनित कर दी तब इंद्र ने अर्जुन को संतावना देते हुए कहा कि तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है यह श्राप तुम्हारे वनवास के समय वरदान के रुप में काम करेगा और अग्यातवास के समय तुम नर्तिका के वेश में कौरों के नजरों से बच सकोगे चौथा स्राप युधिस्टिर द्वारा इस्त्री जाती को दिया गया स्राप महाभारत में दिये गया स्रापों में युधिस्टिर का इस्त्री जाती को दिया गया स्राप सर्व विदित है महाभारत में वर्णित कथा के नुसार जब कुरुक छेत्र में युद के दोरान अरजुन ने महाराथी कर्ण का वद कर दिया तब पांडव की माता कुंती उसके शव के पास जाकर विलाप करने लगी यह देकर पांडव को बड़ा ही आश्चेरे हुआ कि आखिर ऐसी क्या बात है जो हमारी माता हमारे शत्रू के शव पर अपना आसू बहा रही है तब जेस्ट पांडव युदिस्टिर अपनी माता कुंती के पास गए और उन्होंने देवी कुंती से पूछा हे माता क्या बात है जो आपने सबसे बड़े सत्रू कर्ण के सव पर विलाब कर रही है। तब देवी कुंती ने बताया कि पुत्रों जिससे तुम अपना सबसे बड़ा सत्रू समझते रहे वास्तों में वो तुम सभी का सबसे बड़ा भाई था। कर्ण राधे नहीं बलकि कौंते था अपनी माता के मुख से ऐसी बाते सुनकर पाचो पांडो दुखी हो गए। फिर कुछ छण रुक कर योधिश्टिर अपनी माता कुंती से बोले हे माते ये बात तो आप सदा से जानती रही होंगे कि अंगराज कर्ण मेरे बड़े भाई थे तब आपने हम लोगों को यह बात बताई क्यों नहीं इतने दिनों तक ये बात आप छुपा कर क्यों रखी आपके एक मौन ने हम सभी को अपने ही भाई का हत्यारा बना दिया इसलिए मैं आज इस धर्म चेत्र कुरुक चेत्र में सभी दिशाओं आकास और धर्ति को सा पाईगी पांचवा स्राप स्रिंग्यों रिसी का परिक्षित को स्राप कथा के अनुसार 36 साल हस्तिनापूर पर राज करने के पश्चात जब पांचव पांड़ द्रौपदी सहित स्वर्ग लोक की और प्रस्थान कर रहे थे तब उन्होंने अपना सारा राज अभुमन्य के पुत्र परिक्षित के हाथों में सौप दिया ऐसा माना जाता है कि राजा परिक्षित के शासन काल में हस्तिनापूर की सारी प्रजा युधिस्टिर के सासन काल की तरह शुखी थी परन्तों कहते हैं कि होनी को कौन टाल सकता है एक दिन राजा परिक्षित रोज की तरह वन में आखेट खेलने को गए, तबी उन्हें वहाँ शमिक नामक के रिशी दिखाई दिये, वे अपनी तपस्या में लीन थे तथा उन्होंने मौन रत धारन कर रखा था, परन्तु ये बात राजा परिक्षित को मालूम नहीं थे, इसलिए राजा परिक्षित ने कई बार र रिशी शमिक को आवाज लगाई, लेकिन उन्होंने अपना मौन धारन जारी रखा, यह देखकर राजा परिक्षित को क्रोध आ गया, और उन्होंने क्रोध में आकर रिशी के गले में एक मरा हुआ साप डाल दिया, उधर जब यह बात रिशी शमिक के पूत्र स्रिंगी को पता चली, तो उन्होंने राजा परिक्षित को स्राब दिया, कि आद से साथ दिन बाद, राजा परिक्षित की मृत्यू तक छक नाग के डसने से हो जाएगी, और अंत में रिशी श्रिंगी के स्राब के कारण, राजा परिक्षित की मृत्यू तक छक नाग के डसने के बात हुई क्योंकि राजा परिक्षित के जीवित रहते कल्यों में इतना सहस नहीं था कि वह इंसानों पर हावी हो सके और आज हम सभी इस कल्यों को उसी स्राप के कारण भोग रहे हैं